Welcome to BYJU's online classes. दोस्तों, आज हम लोग daily current affair में 22 अगस्त के समाचारों में से आपके लिए SSC, Delhi police, Bihar SI, banking सभी ऑल government exams के लिए यह लाभदायक सिद्ध होगा, जिसमें महत्वपूर्ण राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जगत की खबरें होंगी। स्टैटिक पार्ट में आज हम लोग विज्ञान, सामान्य विज्ञान की चर्चा करेंगे, यानी जनरल साइंस के फैक्ट की चर्चा करेंगे, साथ-साथ दिवस की बात करेंगे, किताबों की बात करेंगे और नेशनल इंटरनेशनल न्यूज की बात करेंगे। आइए देखते हैं नेशनल और इंटरनेशनल यानी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मामले, जिसमें पहली खबर है 9 killed in Srisailam power house unit fire. Srisailam, अब देखिए यहां पर आप लोगों से सीधे पूछ लिया जाएगा कि श्रीशैलम परियोजना किस नदी पर है और यह किस राज्य में है। तो जैसा कि आपको पता है कि आंध्र प्रदेश राज्य, तो आंध्र प्रदेश राज्य से 2 जून 2014 को यानी सेकेंड ऑफ जून 2014 को एक नया स्टेट बना था, उसका नाम है तेलंगाना। तेलंगाना में अब यह परियोजना है, यह प्रोजेक्ट है। 9 people have died in fire mishap inside the underground Srisailam left bank, यानी 900 megawatt power house following an electrical short circuit. विद्युत के शॉर्ट सर्किट हो जाने की वजह से यह घटना हुई है। श्रीशैलम हाइडल पावर प्लांट लगभग 1.2 किलोमीटर नीचे स्थित है। एकमात्र एक्सेस एक सुरंग है जो घने धुएं के कारण वहां पहुंचना मुश्किल था। अब कह सकते हैं कि the plant is located about 1.25 kilometre deep down and the only access was a tunnel which was difficult to access due to the thick smoke. और यही कारण है कि वहां पर लोगों के साथ यह घटना घटित हुई। अब यहां पर महत्वपूर्ण आ जाता है फैक्ट इससे संबंधित, तो ये वो तो रही खबर कि ये घटना घटित हुई। अब याद रखेंगे कि India is blessed with immense amount of hydro electric potential and rank fifth in term of exploitable hydro potential on global scenario. यानी वैश्विक स्तर पर अगर बात की जाए, वैश्विक परिदृश्य पर बात की जाए, तो जल विद्युत क्षमता के मामले में भारत पांचवें स्थान पर है। अब देखिए जल विद्युत क्षमता यानी ये नदी घाटी परियोजनाओं पर यह अवस्थित होती हैं परियोजनाएं, इन्हें मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट कहा जाता है, बहुउद्देशीय परियोजना, यानी इससे हम बिजली भी बनाते हैं, सिंचाई के लिए, पेयजल, बांध, बाढ़ों से सुरक्षा, सभी प्रकार की सुरक्षा करती हैं यह परियोजनाएं। तो भारत की वन ऑफ द ओल्डेस्ट, ये आया हुआ है एग्जाम में आपके, ये आपकी परीक्षा में आया हुआ है कि सबसे oldest hydro power plant Bharat में 1897 दार्जिलिंग district of West Bengal में हुआ था। सबसे पुराना जल विद्युत संयंत्र चालू हुआ था, ध्यान रखेंगे। और इंडियाज हाइड्रो पावर पोटेंशियल एक लाख पैंतालीस हजार तीन सौ बीस megawatt, utilise so far 45,700 megawatt, यानी इसकी क्षमता, भारत की बड़ी जल विद्युत क्षमता एक लाख पैंतालीस हजार तीन सौ बीस मेगावाट, जिसमें से उपयोग में केवल पैंतालीस हजार सात सौ मेगावाट है। तो सोचिए कितनी संभावनाएं हैं। जैसे हमारे यहाँ ब्रह्मपुत्र नदी में सबसे अधिक जल विद्युत क्षमता है, याद रखेंगे, जबकि अभी उतना विकास नहीं किया जा सका है। जैसे सुबनसिरी नदी, सुबनसिरी प्रोजेक्ट है, इसी नदी पर है, याद रखेंगे परियोजना। तो इसी तरह से विश्व में अगर बात की जाए तो एक कांगो नदी है। दोस्तों सुना है कांगो नदी, अफ्रीका महाद्वीप में कांगो देश भी है। तो ये कांगो नदी बहती, इसकी और भी एक बहुत विशेषता है। विश्व की एकमात्र ऐसी नदी है कांगो नदी जो इक्वेटर को यह दो बार काटती है, यानी Congo river passes through two times of equator, यानी दो बार गुजरती है या दो बार काटती है कांगो नदी किसको, विषुवत रेखा को। और विश्व की सबसे अधिक hydro electric power capacity river है कांगो नदी। याद रखेंगे विश्व का 16% जल विद्युत क्षमता इस अकेले नदी की है और पूरे अफ्रीका कॉन्टिनेंट का 40% जल विद्युत क्षमता वाली नदी कौन सी है, वह है कांगो नदी, याद रखेंगे। और पिछले 10 वर्षों में हम लोगों ने 10,000 मेगावाट जल विद्युत को जोड़ा, यानी only about 10,000 megawatt of hydro power has been added in the last 10 year, याद रखेंगे ये फैक्ट। अब यहां पर थोड़ा सा देख लेते हैं मानचित्र के आधार पर, ये देख रहे हैं ना तेलंगाना है, ये श्रीशैलम एकदम आंध्र प्रदेश से जुड़ा हुआ है, ये ध्यान रखेंगे। तो श्रीशैलम हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट, यह स्टेट यहां पर याद रखिएगा एस टी ए टी ई होगा, हाँ स्टेट कहाँ है, तेलंगाना। किस नदी पर है यह प्रोजेक्ट, कृष्णा नदी पर, ध्यान रखेंगे, यह बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। और तेलंगाना की राजधानी क्या है, हैदराबाद। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती, ध्यान रखेंगे। वैसे संयुक्त राजधानी हैदराबाद ही है, हैदराबाद। और हैदराबाद किस नदी के किनारे बसा है, मूसी नदी के किनारे बसा है। तो समझ में आई बात, यहाँ पे मानचित्र में आप देख सकते हैं। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट न्यूज पर। नेक्स्ट न्यूज है Kerala readies to host its first dragon fly festival. दोस्तों ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल यहां पर देख रहे हैं ना, ये इसका मस्कट है, ये ध्यान रखिएगा इस साल का। तो this is the part of national dragon fly festival being organised by W W F India, Bombay Natural History Society and Indian Dragon Fly Society in association with the National Biodiversity Board, United Nation Environment Programme, United Nation Development Programme and IUCN। तो ये भी पूछ सकता है कि इसका आयोजन कौन-कौन कर रहा है, तो ये सारे संगठन याद रखेंगे। इसका ऑफिशियल मस्कट क्या है, ध्यान रखेंगे, ये पंतालू।
Dragonfly Backyard Watch announced to enhance the participation of people and improve their observation skills, and it this will turn into a citizen science project during COVID-19 restrictions. यानी ड्रैगन फ्लाई बैकयार्ड पर्यवेक्षण लोगों की भागीदारी को बढ़ाने और उनके अवलोकन कौशल में सुधार के लिए यह नागरिक विज्ञान परियोजना में बदल जाएगी। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, और यह याद रखेंगे कि केरला पहली बार इस फेस्टिवल में सहयोग कर रहा है और इस 2020 में केरल के साथ साथ 9 अलग-अलग राज्यों में इसे आयोजित किया जा रहा है और यह तीसरा है, यह भी फैक्ट याद रखिएगा, इट इज थर्ड एडिशन। और इसकी शुरुआत कब हुई थी? 2018 में। अब हम लोग बात करते हैं तीसरी महत्वपूर्ण खबर, one of the most important news, Indian Coast Guard launches interceptor boat. भारतीय तट रक्षक के लिए इंटरसेप्टर बोट लॉन्च किया गया है, वो भी किस कंपनी ने? तो लार्सन एंड टुब्रो जो कंपनी है, और इसका नाम क्या है सीधे पूछ लेगा आपसे कि ये इंटरसेप्टर जो बोट है उसका नाम क्या है, तो आई सी जी एस सी 454, ये फैक्ट है, इसको याद रखेंगे। 27 मीटर लंबी नाव में 45 नॉटिकल मील या 83 किलोमीटर प्रति घंटे की अधिकतम गति होती है और इसमें कह सकते हैं the 27 metre long boat has maximum speed of 45 nautical mile. समुद्री मील, एक समुद्री मील बराबर क्या होता है, ये फैक्ट आया हुआ है एग्जाम में, इसको भी याद रखिएगा। तो 1.8 किलोमीटर। तो इंडियन कोस्ट गार्ड, इसके जो डायरेक्टर है कौन? कृष्ण स्वामी नटराजन है। और देखिए यहाँ लिखा हुआ है ना सी फोर फाइव फोर, भारतीय तटरक्षक जहाज। और ये कहाँ लॉन्च किया गया? सूरत में लॉन्च किया गया। कहाँ किया गया ये ध्यान रखिएगा, शहर सूरत। और सूरत कहाँ है? गुजरात में है। किस नदी के किनारे बसा है? ताप्ती नदी के, या तापी भी कहते हैं, याद रखिएगा। और सूरत किस लिए प्रसिद्ध है? डायमंड कटिंग इंडस्ट्री, भारतीय हीरा अनुसंधान संस्थान, इंडियन डायमंड रिसर्च इंस्टीट्यूट भी कहाँ है? यहीं सूरत में है। ये फैक्ट याद रखिएगा। नेक्स्ट है एक संकल्प बुजुर्गों के नाम कैंपेन चलाया जा रहा है दोस्तों, one of the most important news, और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज है। मध्य प्रदेश में, ये ध्यान रखेंगे, मध्य प्रदेश में छतरपुर डिस्ट्रिक्ट है, वहां पर तो वहां के पुलिस के द्वारा यह चलाया गया है। तो मध्य प्रदेश में राज्य में कोरोना संक्रमण के बीच छतरपुर पुलिस, ये ध्यान रखिएगा, एक अनूठा अभियान, इसका नाम ही है एक संकल्प बुजुर्गों के नाम, यानी बड़ों के लिए प्रतिबद्धता। ये बहुत ही अच्छी एक तरह से देखा जाए तो कैंपेन चलाया गया है। This unique campaign is providing to be a boon for the elderly people living alone in home during global pandemic COVID nineteen. यानी दोस्तों यह अभियान चलाया गया है कोविड नाइनटीन महामारी के दौरान जो घरों में अकेले रह रहे हैं ओल्ड एज पीपल, उनके लिए वरदान साबित हो रहा है। In this campaign the police are taking care of the elderly people from the food to their health, यानी उनके खाने, स्वास्थ्य सभी की व्यवस्था देख रहा है कौन? यह अभियान एक संकल्प बुजुर्गों के नाम। जैसे आपके एग्जाम में आ जाएगा सीधे कि यह अभियान किस राज्य में चलाया गया है, तो ध्यान रखेंगे। और यह भी ध्यान रखिए कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान। राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल। वहां के डीजीपी कौन है? विवेक जौहरी। ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, अब देखिए राजस्थान गवर्नमेंट लॉन्चेज इंदिरा रसोई योजना। तो राजस्थान सरकार ने मात्र आठ रुपए में, सोचिए मात्र आठ रुपए में भोजन की थाली उपलब्ध कराने की अपनी महत्वाकांक्षी इंदिरा रसोई योजना की शुरुआत कर दी है। यानी योजना पर सालाना कितने का खर्च आएगा? सौ करोड़ रुपए का खर्च आएगा। तो इसमें वहां के मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत। तो उन्होंने बताया कि यह शहरी गरीब परिवारों को पौष्टिक भोजन रियायती दर पर देगा। यानी देखा जाए तो बीस रुपया प्रति थाली खर्च आ रहा है, लेकिन जो लोग इसको प्राप्त करेगा उसे मात्र आठ रुपए खर्च करने होंगे। बारह रुपए उस राज्य की सरकार यानी राजस्थान सरकार करेगी। और दोस्तों यह पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की छिहत्तरवीं यानी सेवेंटी सिक्स जयंती पर यह परियोजना शुरू की गई। यानी आठ रुपए में शुद्ध व ताजा भोजन कराया जाएगा। इसी के आधार पर इस यही इसी स्कीम के चलते देख रहे हैं ना, तमिलनाडु में अम्मा कैंटीन, कर्नाटका में इंदिरा कैंटीन, उड़ीसा में आहार योजना, न्यू दिल्ली में आम आदमी कैंटीन, मध्य प्रदेश में दीनदयाल रसोई चलाई जा रही इसी के तर्ज पर। उत्तर प्रदेश में भी चलाई गई है अन्नपूर्णा योजना दो हज़ार सत्रह में इसी तरह की। फिर दिल्ली में आम आदमी दो हज़ार सत्रह में ही शुरू किया, उसमें दिल्ली में क्या है कि इसमें दस रुपए थाली भोजन मिलता है। मध्य प्रदेश में भी चलाई गई है, इसमें पांच रुपए में लोगों को खाना उपलब्ध कराया जाता है। यह दीनदयाल किचन योजना है या रसोई योजना दो हज़ार सत्रह में चलाई गई थी। इसी तरह से कर्नाटक की तत्कालीन सिद्धारमैया सरकार ने अगस्त दो हज़ार सत्रह में इंदिरा कैंटीन योजना की शुरुआत की थी। इसमें पांच रुपए में ब्रेकफास्ट और भोजन दस रुपए में उपलब्ध कराया जाता है। तो याद रखेंगे कि कोई ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही पहल है, और भी राज्यों में इसका पहल, जैसे आंध्र प्रदेश में आंध्र प्रदेश सरकार ने जुलाई दो हज़ार अठारह में एक योजना की शुरुआत की थी। इसमें पांच रुपए में नाश्ता, दोपहर और रात का खाना उपलब्ध कराया जाता है। फिर जगमोहन रेड्डी बने मुख्यमंत्री तो उन्होंने इस योजना के नाम को बदलकर राजन्ना कैंटीन कर दिया। इसी तरह से महाराष्ट्र में भी दो हज़ार बीस में शिवसेना भोजन योजना की शुरुआत की है, दस रुपए में खाना उपलब्ध कराती है। इसी तरह उड़ीसा में मैंने बताया ही आपको आहार पांच रुपए में खाना मुहैया कराता है। यह दो हज़ार पंद्रह से चल रही है योजना। साथ में ये राजस्थान से संबंधित फैक्ट याद रखिएगा। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। वहां के राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्रा। हाई कोर्ट वहां की कहां है? जोधपुर में है। नेक्स्ट है N H launches Harit Path mobile app चलाया है National Highway Authority of India ने। और ये किस लिए? यानी राष्ट्रीय राजमार्गों पर सभी वृक्षारोपण परियोजनाओं के तहत प्रत्येक वृक्ष के लिए स्थान, विकास, प्रजातियों आदि के विवरण और निगरानी के लिए। यानी कह सकते हैं कि यह मॉनिटर करेगा ये mobile app location, growth, species detail for more each and every plant under all plantation project along the national highways. और यह उद्घाटन इसका किसने किया? कौन है मंत्री? नितिन गडकरी हैं। आपको पता ही है, बहुत ही महत्वपूर्ण मंत्रालय है और काफी विकास किया है इन्होंने। तो इसमें NHAI लॉन्चेज हरित पथ, इसके बारे में यहां पर देखिए हरित भारत संकल्प है, यानी a nation wide plantation drive to promote environment protection and sustainability, यानी पर्यावरण संरक्षण और सतत विकास। हरित भारत संकल्प के तहत पर्यावरण संरक्षण और स्थिरता को बढ़ावा देने के लिए एक राष्ट्रव्यापी वृक्षारोपण अभियान है। और यह राष्ट्र को 25 साल यानी 25 year of NHAI service to the nation, उसी पर लॉन्च किया गया था क्या? हरित भारत संकल्प। और NHAI planted over 25 lakh plant in 25 days along the stretches of the national highways, यानी 25 दिनों में 25 लाख से अधिक पौधे लगाए किसने? NHAI ने। और दोस्तों हरित पाथ है लॉन्च ऑन NHAI, कह सकते हैं power big data analyst platform data lake, ध्यान रखेंगे डाटा लेक पर लॉन्च किया गया है पौधों की वृद्धि और स्वास्थ्य को ट्रैक करने के लिए। यानी मेनली यह ऐप किसके लिए किया गया है? मैंने आपको बताया कि growth and health of the plants, ये ट्रैक करेगा कि कौन सा प्लांट सूख रहा है, कौन सा हरा भरा है, उस पर यह ध्यान रखेगा। और यह पौधों के डेटा के साथ तस्वीरें हर 3 महीने में प्लेटफॉर्म पर अपलोड की जाएगी कि कहां पर वन क्षेत्र, कहां पर हरा भरा क्षेत्र कम हो रहा है, कहां अधिक है, ये सारी जानकारी आपको इस ऐप में मिलेगी। नेक्स्ट है इंटरनेशनल न्यूज है दोस्तों, Spain first West Nile virus तो फर्स्ट डिस्कवर्ड इन युगांडा, ये फैक्ट है, याद रखिएगा, इन 1937। और युगांडा क्या अफ्रीकन कंट्री है जिसकी राजधानी क्या है? कंपाला है। वेस्ट नील वायरस साइकिल आप देख सकते हैं, देख रहे हैं ना, ये घोड़ों से आरएनए वायरस है। ये फैमिली कौन सी है? फ्लेविविरिडे फैमिली है। और transmission, organ transplant, breast milk and blood transfusion, no human to human West Nile virus. ये कि वेस्ट नील वायरस यानी 1937 में इसकी उत्पत्ति हुई थी वेस्ट नील जिले में युगांडा के एक महिला में पाया गया था। फिर इसकी पहचान वर्ष 1953 में नील डेल्टा यानी नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है, वहां के पक्षियों में पाया गया। फिर उन्नीस में पक्षियों के लिए रोगजनक नहीं माना जाता था, लेकिन उस समय इजराइल में एक ही समय में सैकड़ों पक्षी प्रजातियों की मृत्यु हुई जो इंसेफेलाइटिस और पक्षाघात के लक्षण पेश कर रही थी। तो इसमें इसमें क्या होता है, इसका लक्षण क्या है? लगभग 80% संक्रमित लोगों में वेस्ट नील वायरस के साथ संक्रमण या तो स्पर्शोन्मुख होता है या वेस्ट नील बुखार या गंभीर वेस्ट नील बुखार रोग हो सकता है। यानी लगभग 20% लोगों में वेस्ट नील बुखार देखा जाता है। इसमें सिर दर्द, तेज बुखार, थकान, शरीर में दर्द, वोमिटिंग आता है। तो यह इसके लक्षण हैं, ये ध्यान रखेंगे। भारत सरकार भी इसके लिए ढेर सारे कदम उठा रही है। तो अभी कहाँ निकला है ये? स्पेन में आया हुआ है। तो यह एक मच्छर जनित रोग है, यानी वेस्ट नील वायरस मनुष्यों में एक घातक न्यूरोलॉजिकल बीमारी का कारण बन सकता है। हालांकि इससे संक्रमित 80% लोगों में इसके लक्षण का पता ही नहीं लग पाता है और यह वायरस घोड़ों में बीमारी, गंभीर बीमारी और मृत्यु का कारण बन सकता है। तो घोड़ों को रोग से बचाने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले टीके ही उपलब्ध हैं अभी तक, लेकिन अभी तक मनुष्य के लिए ऐसा कोई टीका उपलब्ध नहीं है। और भारत में भी केरल में दिखी थी, सात वर्षीय बच्चे में इसके लक्षण दिखे। स्पेन की कैपिटल क्या है? मैड्रिड है। अब हम लोग बात करेंगे वेरियस नेशनल और इंटरनेशनल पर्सनालिटी इन न्यूज, यानी व्यक्तित्व में राजीव कुमार। दोस्तों यह बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्तित्व है। राजीव कुमार मुख्य चुनाव आयुक्त के साथ दो अन्य आयुक्त होते हैं। तो अभी कुछ दिन पहले अशोक लवासा रिजिग्नेशन दिए थे, अशोक लवासा वो क्या हो गए, एशियाई विकास बैंक के वह वाइस प्रेसिडेंट हो गए, उन्हीं की जगह इनको नियुक्त किया गया। और कौन नियुक्त करता है, ये ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति नियुक्त करता है। यानी अनुच्छेद 324, आर्टिकल 324 टू 329। अब ये पूछ लेगा कि चुनाव आयोग संविधान के किस भाग में है, तो भाग 15 यानी पार्ट 15 चुनाव आयोग होगा, इलेक्शन कमीशन होगा जिसमें एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा और दो अन्य आयुक्त। उस दो अन्य में राजीव कुमार को अब चुना गया है। यह 1984 बैच के झारखंड कैडर के आईएएस अधिकारी हैं और इन्होंने 1 सितंबर 2017 से फरवरी 2020 तक केंद्रीय वित्त सचिव पद पर रहे हैं और अप्रैल 2020 में he was made the chairman of the public enterprises selection board के अध्यक्ष भी रहे हैं। तो अब इनको संविधान के अनुच्छेद 324 के खंड 2 या क्लास 2 के तहत इनको राष्ट्रपति ने चुनाव आयुक्त नियुक्त किया है। ये ध्यान रखेंगे, याद हो जाएगा। और ये ध्यान रखिएगा कि जो मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल होता है वह 6 वर्ष या 65 वर्ष, जबकि अन्य आयुक्त का 62 ईयर एंड ध्यान रखेंगे ये बहुत महत्वपूर्ण है, 62 साल, 6 वर्ष या 62 वर्ष जो भी पहले हो अन्य आयुक्त के लिए। तो ये फैक्ट है, इसको याद रखेंगे।
नेक्स्ट है स्पोर्ट न्यूज। स्पोर्ट न्यूज बहुत साधारण सी है। ऑनलाइन शतरंज ओलंपियाड में भारत ने तीन आसान जीत दर्ज की है। अब देखिए यहां पर अक्सर आप लोगों से पेपर में आ जाता है, जैसे चार खिलाड़ियों के नाम दे देगा और पूछ लेगा कौन चेस से संबंधित नहीं है। चेस से संबंधित खेल शब्दावलियां याद रखिएगा जो महत्वपूर्ण है, और चेस से संबंधित जो खिलाड़ियों के नाम है। अब जैसे खिलाड़ियों के नाम देखिए यहां पर हमने जैसे भारत चीन के बाद दूसरे पायदान पर छह के बराबर पायदान पर है, लेकिन कम गेम पॉइंट है 13.5। जर्मनी तीसरे स्थान पर है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये महत्वपूर्ण हो जाता है। ओलंपियाड में क्रमशः जिम्बाब्वे, वियतनाम और उज्बेकिस्तान, और सबसे महत्वपूर्ण इसमें यह है कि उज्बेकिस्तान को हराया है। तो इसमें महत्वपूर्ण खिलाड़ियों के नाम जो हैं वह है, देखिए महत्वपूर्ण Viswanathan Anand, P Harikrishna, R Praggnanandhaa Nada, Koneru Humpy, D Harika, Nihal Sarin, Vidit S Gujrathi और वंतिका अग्रवाल है। तो ये नाम है, यही नाम दे देता पर्सनालिटी में, पूछ लेगा निम्नलिखित में से कौन इस खेल से संबंधित नहीं है। और ओलंपियाड ऑनलाइन जो खेला जा रहा है यह रूस में आयोजित होना था, लेकिन कोविड नाइनटीन महामारी के कारण ऑनलाइन अब किया जा रहा है आयोजन। किसकी वजह से? कोविड नाइनटीन की वजह से। यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं हम लोग बैंकिंग और वित्त संबंधी समाचार। इसमें महत्वपूर्ण है RBI unveils national strategy for financial education 222 225, यानी 2020 से लेकर 25 के बीच में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसके बारे में अभी दो दिन पहले ही बताया था। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की कब स्थापना हुई थी? 1 अप्रैल 1935 को 34 एक्ट के तहत। तो RBI has launch the national strategy for financial education. किसके लिए? फाइनेंशियल एजुकेशन के लिए, यानी वित्तीय शिक्षा के लिए राष्ट्रीय रणनीति शुरू की है, वो भी 2020 से 25 के लिए। और दोस्तों यह दूसरी रणनीति होगी, it is second national strategy. पहली कौन थी? 2013 में लॉन्च किया गया था। तो इस तरह से the NSFE for the period 220 to 225 has been prepared by National Centre for Financial Education. कौन तैयार कर रहा है? NCFE in consultation with all the financial sector regulators like RBI, SEBI, IRDAI, PFRDA, it or under the aegis of the Technical Group on Financial Inclusion and Financial Literacy, जिसे TGFIFL कहते हैं। तो याद रखेंगे इन सब की सहायता से इसको तैयार किया जा रहा है इस रणनीति को। और केंद्रीय बैंक ने कहा है कि यह बहुहितधारक नेतृत्व दृष्टिकोण का उद्देश्य यानी आर्थिक रूप से जागरूक और सशक्त भारत बनाना है, इंपावर्ड इंडिया बनाना है, ये ध्यान रखना। इसमें पांच सी, पांच कोर क्रियाओं के साथ यह दूसरी जो रणनीति है, सेकंड स्ट्रेटजी है, वह फाइव सी क्या है? Capacity, content, communication, community and collaboration. यही दे देगा पांच सी में कौन सा सी नहीं है, ऐसे प्री में आ जाएगा। नेक्स्ट है बुक्स एंड अवार्ड। दोस्तों आज हमने सिर्फ बुक्स के बारे में लिया है, वो भी चेतन भगत की किताबें। और दोस्तों ये बहुत चर्चा में रहे हैं, इनका अक्सर आपके एग्जाम में इनकी किताबों से प्रश्न आया है, या सीधे पूछ लेगा कि इस किताब पर कौन सी फिल्म बनी थी, ये भी आ जाता है। तो दोस्तों फाइव पॉइंट सम वन, इस पर कौन सी फिल्म बनी थी? थ्री इडियट बनी थी। One night at the rate call centre, इस पर कौन सी फिल्म बनी थी? एक सलमान खान की मूवी आई थी हेलो, उस पर बनी थी। और three mistakes of my life, काय पोचे, जो कि सुशांत सिंह का नाम हमने चर्चा में बताया था, तो यह बनी थी। रिवोल्यूशन 2020, वन इंडियन गर्ल इनकी किताब है। व्हाट यंग इंडिया वांट इनकी किताब है। The girl in room 105 भी इनकी किताब है। हाफ गर्लफ्रेंड पे मूवी आई ही थी अर्जुन कपूर। और टू स्टेट भी इनकी किताब है, उस पर भी मूवी आ चुकी है, नाम ही इन दोनों के नाम से ही मूवी थी। तो ये ध्यान रखना, ये काफी चर्चा में और खूब आप लोगों की परीक्षाओं में आता है। SSC, दिल्ली पुलिस, इसका बड़ा कह सकते हैं कि फेवरेट क्वेश्चन है, अक्सर आपके एग्जाम में आता है। तो इन सारी किताबों को आपको याद रखना होगा। नेक्स्ट है आज के महत्वपूर्ण दिवस। तो पहला है, देख रहे हैं, 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस, यानी जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे। शून्य भेदभाव दिवस हर साल 1 मार्च को विश्व स्तर पर मनाया जाता है, ताकि हर कोई उम्र, लिंग, जातीयता, त्वचा का रंग, ऊंचाई, वजन इत्यादि की परवाह किए बिना गरिमा के साथ जीवन व्यतीत करे। शून्य भेदभाव दिवस का प्रतीक क्या है? तितली है। क्या है? तितली है, ये ध्यान रखेंगे। बटरफ्लाई सबसे पहले 1 मार्च 2014 को कौन मनाया था? संयुक्त राष्ट्र ने इस दिन मनाया था, यूनाइटेड नेशन ने मनाया था। दोस्तों जैसे लोग जाति सूचक शब्दों का प्रयोग करते हैं, लोग कहते हैं अरे तुम बुढ़े हो गए हो, इस तरह का लिंग सूचक शब्दों का प्रयोग करते हैं, तो इस तरह से डिस्क्रिमिनेशन करते हैं, त्वचा का रंग को लेकर के बातें की जाती हैं, तो इन सब का परवाह किए बिना शून्य भेदभाव दिवस 1 मार्च 2014 से शुरू किया गया था। यूनाइटेड नेशन ने इसी दिन मनाया था और तब से मनाया जा रहा है, याद रखेंगे। दूसरा है 1 मार्च को ही विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट डे है। यानी विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस हर साल 1 मार्च को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक सुरक्षा संगठन ने 1990 में, ये ध्यान रखिएगा 1990 में इस दिन को मनाने का फैसला किया। किसने? अंतर्राष्ट्रीय नागरिक सुरक्षा संगठन ने, यानी इंटरनेशनल सिविल डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन ने। कब शुरू किया था? 1990 में, 1990 में इस दिन को मनाने के लिए। और विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस 2019 का जो विषय ही था यही कि बच्चों की सुरक्षा हमारी जिम्मेदारी।
समझ रहे हैं? चाइल्ड प्रोटेक्शन अवर पॉसिबिलिटी, मतलब कह सकते हैं अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये ही उसका जो है थीम वाक्य था। अगला है तीसरा, 3 मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे। यह 3 मार्च को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। सतत विकास लक्ष्य यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के तहत निकटता से जुड़ा हुआ है, जो पानी के बिना जीवन है, जो समुद्री प्रजातियों पर ध्यान केंद्रित करता है। हमारे रोजमर्रा के जीवन के लिए समुद्री वन्य जीवों की समस्याओं, महत्वपूर्ण मुद्दों पर यह प्रकाश डालता है। तो दोस्तों, सस्टेने, sustaining all life on earth, उसी के लिए बनाया जाता है विश्व वन्य जीव दिवस यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे, उनको बचाने के लिए। इस बार का 2020 का जो थीम है वह है पृथ्वी पर सभी जीवन को बनाए रखना, यानी sustaining all life on earth, याद रखेंगे। अगला है 4 मार्च राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस, नेशनल सेफ्टी डे, यानी भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद द्वारा 4 मार्च को भारत में राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। यह दिन लोगों को वित्तीय नुकसान, ये जो फाइनेंशियल जो लॉस होता है, स्वास्थ्य समस्याएं, हेल्थ इश्यूज एंड कई अन्य समस्याएं जैसे उनके जीवन में आने वाली समस्याओं से सुरक्षित निकालने के लिए इसे मनाया जाता है नेशनल सेफ्टी डे 4 मार्च को। 8 मार्च को दोस्तों इंटरनेशनल वुमेन डे, यह विश्व स्तर पर मनाया जाता है। 1908 में यूके में महिला सामाजिक और राजनीतिक संगठन से यह उत्पन्न हुआ। यह 8 मार्च को यह लैंगिक समानता में तेजी लाने के लिए एक प्रकार का एक्शन भी है। तो समझ में आई बात। तो इसमें क्या है, यह दिवस महिलाओं की सामाजिक, आर्थिक यानी वुमेन्स की socio economic, cultural and political उपलब्धियों के बारे में मनाने के लिए हर साल 8 मार्च को विश्व स्तर पर यह मनाया जाता है। CISF rising day, CISF की स्थापना दिवस 10 मार्च को मनाया जाता है। दोस्तों सीआईएसएफ की स्थापना 1969 में भारत की संसद के एक अधिनियम के तहत की गई थी और यह केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। किसके मार्फत काम करता है? It is associated with home ministry. इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। यह संगठन समुद्र के रास्ते, वायुमार्ग और भारत के कुछ प्रमुख प्रतिष्ठानों के लिए काम करता है, जैसे एयरपोर्ट पे सीआईएसएफ की ड्यूटी लगती है, मेट्रो पे सीआईएसएफ की ड्यूटी लगती है, तो ध्यान रखेंगे। अगला है 15 मार्च विश्व उपभोक्ता दिवस, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण दिवस है। वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे, यह उपभोक्ता अधिकारों और जरूरतों के बारे में वैश्विक जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 15 मार्च को मनाया जाता है। तो दोस्तों यह है महत्वपूर्ण दिवस है, इसको याद रखेंगे। अब हम लोग बढ़ते हैं दिस डे इन हिस्ट्री। पहला है 1320 में Ghazi Malik defeated नसरुद्दीन खुसरो। तो नसरुद्दीन खुसरो को डिफीट करके 1320 में ही तुगलक वंश की स्थापना हो गई थी। क्योंकि देखिए सबसे पहले सल्तनत काल में गुलाम वंश आता है, कुतुबुद्दीन ऐबक। गुलाम वंश के बाद कौन सा आएगा? खिलजी वंश। तो यह है खिलजी वंश का कह सकते हैं नसरुद्दीन खुसरो अंतिम शासक था। इसको पराजित कर गाजी मलिक जिसे गयासुद्दीन तुगलक कहा गया। तीसरा है तुगलक वंश की स्थापना कर दी गई कब? 1320 से। ध्यान रखेंगे यह डेट आज ही के दिन। दूसरा है the British East India Company establish Chennai. कहाँ है चेन्नई? ये है ना तमिलनाडु की कैपिटल, कैपिटल ऑफ तमिलनाडु की स्थापना की गई थी, ये ध्यान रखेंगे। अमेरिका ऑक्यूपाइज न्यू मैक्सिको, यानी 1848 में आज ही के दिन अमेरिका ने न्यू मैक्सिको, यह प्रांत है अमेरिका का, इस पर कब्जा किया था। कब? 1848। एंड आज ही के दिन 1921 में father of the nation Mahatma Gandhi burnt Holi for foreign clothes, यानी विदेशी वस्त्रों की होली जलाई। और आज ही के दिन 2018 में राही सरनोबत 25 मीटर पिस्टल निशानेबाजी में स्वर्णिम सफलता हासिल कर एशियाई खेलों की निशानेबाजी स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी। यानी in Asian Games shooting event became the first Indian lady या first Indian women to win a gold medal. अब यहां पर देखिए आज हम लोग important fact of general science, इसको सीधे सीधे याद करते चलिएगा। ह्यूमन हार्ट नॉर्मली 75 टाइम धड़कता है। Blood pressure are measured with a sphygmomanometer, ध्यान रखेंगे रक्त दाब इसको कहेंगे। हाँ ध्यान रखिएगा, रक्त दाब को स्फैग्मोमैनोमीटर से हम नापते हैं। और रक्त का थक्का, ये ध्यान रखना, थक्का उसको कहते हैं ब्लड क्लॉटिंग, विटामिन के की सहायता से, जिसमें विटामिन के की कमी होगी उसमें ब्लड का थक्का नहीं जमता। अगर 2 मिनट से ज्यादा ब्लड बह रहा है तो यानी आपका ब्लड नहीं रुक रहा है, तो यानी विटामिन के की कमी है। और विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है, इसका केमिकल नेम क्या है विटामिन के का? फिलोक्विनोन। ध्यान रखिएगा फिलोक्विनोन, ये ध्यान कई बार एग्जाम में आया हुआ है। और विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? सूखा रोग या रिकेटस उसको कहते हैं। ध्यान रखेंगे विटामिन डी की कमी से। और विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? कैल्सीफेरॉल। ये ध्यान रखेंगे कैल्सीफेरॉल, ध्यान रखेंगे इसका रासायनिक नाम। और रिकेटस बच्चों में, ऑस्टोमलेशिया वयस्क में, तो इसमें महत्वपूर्ण हो जाता है कि इसमें खाएं क्या, मछली, यकृत, तेल, दूध, अंडे, यह सब लाभदायक होता है विटामिन डी और सूर्य की रोशनी भी। Smallpox vaccine was discovered by Edward Jenner. चेचक के टीके की खोज किसने की थी? एडवर्ड जेनर ने। तो दोस्तों एक प्रश्न आपका आविष्कार से तो रहता ही रहता है, ऐसे ही आविष्कार आपको याद रखने होंगे। जैसे विटामिन की खोज किसने की थी? फंक ने। विटामिन बी की किसने की थी? मैकुलन ने।
ऐसे याद रखना होगा आपको, ध्यान रखेंगे तो यह महत्वपूर्ण है। इंसुलिन की खोज जैसे बैटिंग, चेचक का टीका मैंने आपको बताया ना, Edward Jenner, TB bacteria Robert Koch, penicillin Alexander Fleming, याद रखेंगे। तो इस तरह से आपको एक लिस्ट बना करके याद करना होगा, ये अक्सर आपके एग्जाम में आते हैं। नेक्स्ट है मनुष्य के रक्त में, मनुष्य के रक्त में लाल रंग जो होता है किसकी वजह से? हीमोग्लोबिन के कारण होता है। विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी रोग होता है, ये ध्यान रखिएगा। और विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है? थायमिन। इसमें vitamin B one, B two, B three, B five, B six, B twelve, cyanocobalamin उसको कहते हैं, याद रखिएगा। तो बेरी बेरी इसको थायमिन कहेंगे। इसमें मूंगफली, तिल, सूखा मिर्च, ये सब स्रोत हैं इसको बढ़ाने के लिए विटामिन बी, याद रखेंगे। अगला है वनस्पति विज्ञान के जनक, एक क्वेश्चन यहां से भी रहता है, father of biology, father of zoology ऐसे पूछ लेता है। तो फादर ऑफ बॉटनी कौन है? थियोफ्रेस्टस, ये ध्यान रखिएगा। यानी वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? थियोफ्रेस्टस हैं। अगला है फलों को पकाने के लिए एथिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है, इसको याद रखेंगे। जो फल को पकाते हैं हम लोग वो कौन सी गैस है? एथिलीन गैस। कई बार आपकी परीक्षाओं में आया है। Pain due to bees bite is due to formic acid. जब मधुमक्खियां काटती हैं तो हमको दर्द होता है, तो उस किस अम्ल के कारण होता है? वह फार्मिक एसिड के कारण होता है। तो इस तरह से ये फैक्ट ध्यान रखेंगे। अब हम लोग आज के प्रैक्टिस प्रश्न में आइए, तेजी से आंसर दीजिएगा। श्रीशैलम बांध परियोजना किस नदी पर है? कृष्णा नदी पर। दूसरा है, तीसरा ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल का शुभंकर क्या है? मस्कट क्या है? तो पंतलू है, याद रखेंगे, पंतालू या पंतलू। तीसरा क्वेश्चन है, लार्सन टर्बो शिप बिल्डिंग ने भारतीय तटरक्षक बल के लिए बने इंटरसेप्टर बोट ICGSC 454 किस शहर में लॉन्च किया? ये ध्यान रखना, किस शहर में लॉन्च किया, याद रखेंगे सूरत में। अगला क्वेश्चन है कि कोरोना महामारी के दौरान एक संकल्प बुजुर्गों के नाम अभियान किस राज्य के द्वारा चलाया जा रहा है? मध्य प्रदेश, ध्यान रखेंगे आंसर मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य ने इंदिरा रसोई योजना शुरू की है? राजस्थान, ध्यान रखेंगे। कितने रुपए का? 8 रुपए में भोजन मिलेगा ताजा, और भी शहरी क्षेत्र के लोगों को। अगला है, हाल ही में राष्ट्रीय राजमार्गों द्वारा वृक्षारोपण की निगरानी के लिए NHAI ने किस नाम के मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? हरित पथ, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन शतरंज का खिलाड़ी नहीं है? विश्वनाथन आनंद, कनेरू हम्पी, पी कृष्णा। ये विनेश फोगाट है, ये कुश्ती संबंधित है दोस्तों, याद रखेंगे। अगला है, who is the author of the book what young India want, यानी इसके लेखक कौन है? चेतन, सॉरी ये चेतन भगत होगा, ध्यान रखिएगा। अभी मैंने इनके बारे में बताया ना, ये तो आपको पता ही होगा, यहाँ भगत कर लीजिएगा, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। When is International Women Day celebrated? 8 मार्च को मनाया जाता है, ध्यान रखेंगे। अगला है, किस विटामिन की सहायता से रक्त का थक्का, ध्यान रखेंगे रक्त का थक्का यानी ब्लड क्लॉटिंग, विटामिन के अभी बताया आपको। तो विटामिन ए क्या है? रेटिनॉल, इसे रतौंधी होता है। Vitamin B thiamine, vitamin C याद रखिएगा, विटामिन सी को और किस नाम से, एस्कॉर्बिक एसिड इसका रासायनिक नाम है। और विटामिन डी बता ही चुका हूं आपको, कैल्सीफेरॉल। तो इसमें आंसर क्या होगा? के। और विटामिन के क्या है? फिलोक्विनोन, इसका रासायनिक नाम। तो इस तरह से दोस्तों आज हम लोगों ने राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जगत की खबरों को लिया, पर्सनालिटी को लिया, वित्तीय समाचार को लिया, फाइनेंशियल न्यूज लिया, साथ साथ आज बुक्स से खबर लिया, स्पोर्ट्स सेक्शन से लिया, अभ्यास प्रश्न किया, दिवस से लिया। तो इस तरह से आशा करता हूं कि आप लोगों को आज का भी वीडियो अच्छा लगेगा। और दोस्तों अगर अच्छा लगे तो प्लीज अपने दोस्तों को जरूर बोलिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thank you दोस्तों।